हेलो प्रेंज वेलकम तो माई यूट्यूब चानल आज मैं आप लोगों से कुछ प्लान शेर करने जा रही हूँ जो मैंने ऑनलाइन परचेस किया है कुछ मैंने सर्कुलेंट्स ऑनलाइन खरीदे हैं नैनी लीफ की साइट से मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी अ चानल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और आगे शेर भी कीजेगा तो ये देखें ये बॉक्स में छोटे चोटे ऐसे होल मने हुए हैं एरेशन के लिए जिससे की प्लांस काफी अच्छे कंडिशन में हम तक पहुंच सकें तो आईए देखते हैं कौन-कौन स किस मेरे मंगाये हैं और किस कंडिशन में मेरे पास आए हूँ ये रेखें इसमें सारे प्लांस ऐसे पाक किए एंगदम अंदर और उसकी ऊपर एक पेपर लगा हुआ था तो आईए अब फिया सक्तिliestन निकालते हैं हम अपना पहला प्लांट यह देखिए तो पहला प्लांट मेरा विश्टू कमल का है और प्लांट काफी हेल्डी दिख रहा है उपर से और आप किसी भी नरसरी में अगर सकुलेंट खरीटने जाते हैं तो आपको पता है कि 300-400 के नीचे हमें इस तरह के कोई भी सकुलेंट नहीं मिलते हैं तो आप कमें सेक्षिन में बताईएगा कि आपकी तरफ सकुलेंट के क्या रेट है यह देखिए इसमें है रूटिंग्स पी है और प्लांट भी काफी अच्छा है तो यह 149 रुपीज में मुझे बहुत रीजनेबल लगा है हाला कि मुझे इसमें इन सारे में डिलिवरी चार्ज शिपि किया था क्योंकि ओनलाइन जेनरली बहुत फ्रॉड होते है तो उसके चलते मुझे 75 रुपीज एक्स्ट्रा लगा बट फिर भी मुझे रेट सही लगा यह देखिए यह मेरा सेकंड प्लांट है स्ट्रिंग औफ पर्ल्स और इसको भी मैं खोल के दिखाती हूं कि इसमें कि कौंटेटी क्या है और इसका प्राइस है 49 रुपीज तो देखिए अंदर की पाकेचिंग भी अच्छी है पेपर से राप करके सेलो टेप लगा हुआ है और टिशू के अंदर प्लांट राप किया हुआ है तो यह देखिए मेरे स्ट्रिंग आफ पर्ल्स तो 49 रुपीज मे इस से हम काफी प्लांट बना सकते हैं और इसमें कुछ मुझे ऐसे सीट्स टाइप के दिख रहे हैं पता नहीं मुझे में सीट्स होते हैं या नहीं अगर आप लोगों को पता है तो ज़रूर बताईएगा कि इन हमें प्लांट से आते हैं या यह देखिए मेरा यह तीसरा प्लांट है लक्षमी कमल का और ये बहुत ही खुबसूरत लग रहा है उपर से इसे खोल के देखते हैं कि अंदर से प्लांट का क्या कंदीशन है और ये मिला है मुझे 99 रुपीज मैं और देखिए इसमें बहुत सारे बेबी प्लांट की दिख रहे हैं ये एक काफी बड़ा सा प्लांट है ये एक और प्लांट है लेकिन ये थोड़ा गल गया है मैं प्लांट की रिपोर्टिंग वीडियो भी आपसे जल्दी शेयर करोंगी और देखिए नीचे में भी कुछ छोते-छोते से ये बेबी प्लांट मुझे इसमें दिख रहे हैं इसे भी मैं निकाल के अलग लगा दूंगी तो मेरे पास काफी सारे प्लांट बंच जाएंगे तो ये प्लांट तो मेरे लिए जैक पॉट हो गया तो